इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में जॉब चाहिए तो आपको कौन सा कंप्यूटर कोर्स करना पड़ेगा। इस वीडियो में हम लोग इसी बारे में जानेंगे। और दोस्तों अगर आपके मन में ये सवाल है तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देख लीजिए। आप जितने भी वीडियोस देख के कंफ्यूज होंगे इस वीडियो में आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो अगर आपको जाना है तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू अंत तक जरूर देखिए। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं ayush arena यूट्यूब चैनल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारी सोसाइटी में अगर किसी की बैंकिंग में जॉब हो जाते तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा रेस्पेक्टफुल माना जाता है और banking job अच्छी होती भी है सैलरी के भी पॉइंट ऑफ व्यू से, और भी इसमें बहुत तरह की आपको सुविधाएं मिलती हैं। देखो गाइस, अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में जॉब चाहिए तो आपको कम से कम अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी पड़ेगी। आप आर्ट्स से भी कर सकते हैं, कॉमर्स से भी कर सकते हैं और साइंस से भी कर सकते हैं। इसमें आपको स्ट्रीम को लेके कोई भी इशू नहीं होगा। बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये डाउट होता है कि क्या 12वीं पास करने के बाद कर सकते हैं, तो नहीं दोस्त, आपको कम से कम अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने बताया किसी भी सब्जेक्ट से आप कर सकते हैं। जब एक बार आप ग्रेजुएशन अपनी कंप्लीट कर लोगे उसके बाद आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम देना होगा। जैसे कि आप सभी को तो पता है कि कोई भी गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए हमें कॉम्पिटेटिव एग्जाम देना होता है। इसी तरीके के बैंकिंग के लिए भी आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम देना पड़ेगा। बैंकिंग सेक्टर में जॉब के लिए दो तरह की वैकेंसी आती है, एक SBI की तरफ से आता है, एक IBPS की तरफ से आता है। SBI में जो जॉब वैकेंसी निकलती है उसमें सिलेक्शन के बाद आपका बस SBI bank में जॉब लगेगी। लेकिन अगर आप IBPS में सिलेक्ट हो जाते हैं तो और भी जितने सारे गवर्नमेंट बैंक है उन सभी में आपका सिलेक्शन हो सकता है, मतलब कि किसी में भी सिलेक्शन हो सकता है, चाहे आप बैंक ऑफ बड़ौदा कर लो, PNB कह लीजिए, केनरा बैंक कह लीजिए, और भी जो है। IBPS एक तरह की संस्था है जो कि बैंकिंग रिलेटेड जो भी एग्जाम है उनको कंडक्ट कराती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कि बैंकिंग में जॉब के लिए कौन सा कंप्यूटर कोर्स करना चाहिए। तो देखो, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि बैंकिंग में जॉब करने के लिए कोई भी कंप्यूटर कोर्स ज़रूरी नहीं है। जी हाँ, मुझे पता है कि आपने अभी तक जितनी भी वीडियो देखी है उसमें कोई बोलता है टैली कर लो, कोई ADFA कर लो, कोई अकाउंटिंग सीख लो, ये कर लो, वो कर लो। लेकिन दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में जॉब करनी चाहिए तो उसमें आपको कंप्यूटर कोर्स की ज़रूरत नहीं है। उसमें आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होगा उसको आपको क्लियर करना है। आप कंप्यूटर कोर्स सीख लेते हो लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम आपसे निकलता नहीं तो आपकी जॉब तो लगेगी नहीं। और वहीं पे अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्लियर कर लेते हो, उसका जो एग्जाम पैटर्न है वो सब कुछ आप क्लियर कर लेते हो, एग्जाम पैटर्न के ऊपर मैंने वीडियो बनाया तो आप चाहे तो देख सकते हैं। तो अगर आप एग्जाम को क्लियर कर ले तो उसके बाद अगर आपने कोई कंप्यूटर कोर्स नहीं भी किया है तब भी दोस्तों आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं ये बात इसलिए बोल रहा क्योंकि मेरी फैमिली में मेरे कजन्स की बहुत सारे लोगों की बैंकिंग सेक्टर में जॉब लगी है और उन्होंने कोई भी कंप्यूटर कोर्स नहीं किया है। तो आप अपने मन से ये मिथ निकाल दो कि आपको कोई कंप्यूटर कोर्स करना पड़ेगा। हाँ, बेसिक कंप्यूटर आपको आना चाहिए और आजकल के टाइम में तो किसको बेसिक कंप्यूटर नहीं आता है, सबको आता है। और नहीं भी आता है तो आप उसको 2 दिन में सीख जाओगे, वो भी बहुत बड़ी बात नहीं है। आप 2 दिन में सीख जाओगे बेसिक जो नॉर्मल यूज होता है, बस उतना ही आपको चाहिए।
और आपको कहीं भी अगर जॉब लगती है ना तो उसमें आपको कुछ दिन ट्रेनिंग दी जाती है। मेरे एक ब्रदर की जॉब लगी थी, उन्होंने कहीं से भी कोई कोर्स नहीं किया था कंप्यूटर का, उनको ट्रेनिंग दी जाती है। अगर आप कोर्स करके भी जाओगे तब भी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, नहीं करके जाओगे तब भी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। तो आपको इसके लिए बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए, कौन सा कोर्स नहीं करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी तैयारी पर फोकस कीजिए। एक बार आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपकी जॉब तो लग ही जाएगी। और जो भी वहाँ पे वर्क होगा, अगर आप वहाँ पे ज्वाइनिंग के बाद जाते हो तो आपको समझाया जाता है। जैसे मैंने बताया कि आपको ट्रेनिंग दी जाती है, महीने दिन, 2 महीने, 15 दिन, जैसा भी काम रहता है उस अकॉर्डिंग। तो आप इस बात का बिल्कुल भी टेंशन मतलब कि आपको कोई कंप्यूटर कोर्स करना है कि नहीं करना है। मैं फिर से कहूँगा, सबसे पहले अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिए। और दूसरी चीज़, अगर आप अकाउंटिंग से रिलेटेड पार्टिकुलरली जॉब करना चाहते हो तो आप चाहे तो टैली सीख सकते हैं, या फिर एक ADFA का कोर्स आता है जो कि 1 साल का होता है, वो आप सीख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो सीख सकते हैं, नहीं सीखेंगे तब भी चलेगा। तो I hope दोस्तों अब आपको क्लियर हो गया होगा कि बैंकिंग के लिए कौन सा कंप्यूटर कोर्स करना चाहिए, क्या कंप्यूटर कोर्स जरूरी है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।